Hello NS student, welcome back to the channel, आपका अपना NIOS का चैनल। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल से हमेशा आपको क्या है, करेक्ट और सुपर इंफॉर्मेटिव वीडियोस दिए जाते हैं। तो एक और आपका October exam 2021 से रिलेटेड बहुत ज़बरदस्त वीडियो ये होने वाला है, बहुत सारे डाउट आपके क्लियर होने वाले हैं। तो देखिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्या है आपका, देखिए आपके पास बुक्स की प्रॉब्लम थी ये पता है, लेकिन अब बहुत सारी चीज़ों को हमें देखना पड़ेगा कि अब एग्ज़ाम चल रहे हैं तो हम क्या करें। और आपके पास बहुत सारी इंफॉर्मेशन की प्रॉब्लम्स भी थी, जैसे TMA और भी बहुत सारी चीज़ों की प्रॉब्लम थी, ठीक है, आपने वो सबको फेस किया। लेकिन अब इसका सॉल्यूशन क्या है कि हम स्टडी कैसे करें। सर NIOS ने पेपर तो रख दिया, लेकिन असलियत में अब आपके पास सबसे शॉर्टकट, सबसे बेस्ट तरीका क्या है स्टडी करने का, वो इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं हम। और भी आपके बहुत सारे डाउट हैं जो कमेंट बॉक्स से उठाए गए हैं कि देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको NIOS की वेबसाइट पे जब आप गूगल में सर्च करोगे तो वहां पर मिल जाएगा। और आपके जो वीडियोस हैं, देखिए NIOS की video Classes कहीं भी नहीं है आपकी, तो ये video Classes क्या है आपकी, ये अवेलेबल है किस पर, NIOS की वेबसाइट पर। जस्ट आप जाइए और सर्च कीजिए, अदरवाइज हमने भी आपको जो है वीडियो बना रखा है, उसके अंदर डायरेक्ट लिंक भी है, आप उसके थ्रू भी जा सकते हैं। अब बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं सर एग्जामिनेशन इजी आएगा या टफ आएगा, तो साफ साफ सी बात है, अब की बार NIOS को भी पता है स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में, बुक्स भी नहीं थी, स्टडी भी नहीं कर पा रहे हैं। तो आप क्या कीजिए कि आपका पेपर इजी आने के चांस हैं, टफ आने के तो बिल्कुल भी चांस नहीं है। Syllabus कम हुआ या नहीं हुआ, तो सीधी सी बात है Syllabus NIOS ने आपका बिल्कुल भी कम नहीं किया है। जो Subject हमने बता रखे हैं, जैसे आपका क्या है क्लास 12th के ओनली कुछ Subject हैं, जैसे PCMB और अकाउंट, इको, बिजनेस स्टडी और फिजिकल एजुकेशन, ये केवल Subject है 12th class के जिसमें Syllabus कम किया है, बाकी और नहीं किया गया है। तो I hope आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। अब स्टूडेंट्स बहुत सारे कंफ्यूज है, सर हमारे I card में मीडियम ये लिखा है, हम पेपर किस में दें। तो देखिए आपको चाहे हिंदी मीडियम हो चाहे इंग्लिश मीडियम हो, आप जिस मर्जी मीडियम में क्या कर सकते हो, एग्जाम अपना अटेम्प्ट कर सकते हो, लेकिन पूरा पेपर उसी मीडियम में अटेम्प्ट करना पड़ेगा, चाहे I card में कोई भी मीडियम लिखा हो। तो ये आपकी इसका भी सॉल्यूशन हो गया। अब बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे हैं सर हमें पता कैसे चलेगा पासिंग क्राइटेरिया क्या है, तो देखिए उसका वीडियो भी हमने बना रखा है, आप जाके उसको देख सकते हो। यहाँ पर क्या है आपका, जो 10th class तो इजीली बच्चे पास कर जाते हैं, 12th में प्रॉब्लम होती है, उसका कारण क्या है। देखिए 10th में क्या है आपका थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों मिला के आपको 33% लाने होते हैं, और 12th class में क्या है जो थ्योरी और प्रैक्टिकल है उसमें अलग अलग पास होना है। मैं एक Subject का एग्जाम्पल लेता हूँ, जैसे आपके पास क्या है पेंटिंग है आपका, तो इसमें क्या है, अगर आप 10th class के पेंटिंग की बात कर रहे हैं और 12th class के पेंटिंग के Subject की बात कर रहे हैं तो कितना डिफरेंस आ जाता है। देखिए थ्योरी में मान लिया आप एक नंबर ले आते हो, प्रैक्टिकल के अंदर 70 मार्क्स का प्रैक्टिकल होता है, अगर आप उसमें 40 नंबर ले आते हो तो आप इस तरीके से पास हो जाते हो। लेकिन 12th class में क्या इशू है कि थ्योरी में आपको अलग से 30 में से 11 लाने ही पड़ेंगे, चाहे आप इसमें 40 मार्क्स ले आओ। अगर इससे कम लेके आए आप थ्योरी में तो आपको फेल कर दिया जाएगा। तो दोनों के पासिंग क्राइटेरिया में ये जो है डिफरेंस है। आप इसका जो है मेन वीडियो भी देख सकते हैं, वहां हमने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर रखा है आपको। अब क्या है, Jitender Arya Classes की तरफ से आपको क्या क्या प्रोवाइड है। देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की डिटेल्ड समरी है, सब कुछ उसमें चीजें आपको बता रखी है डिटेल में, क्या क्या चीज आएंगी, कैसे आपने स्टडी करनी है, क्या Syllabus के वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, अदरवाइज आप प्लेलिस्ट में भी जाके देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो है लगभग 7-8 जो मेन Subject होते हैं उनके भी जो है हमने डाल रखे हैं। अब आपका क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो है उसमें examination pattern, important question answer, important topic, important chapter और इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन 100% आपको बता रहे हैं। अगर आपने वो पेपर्स देख लिए, डिस्क्रिप्शन में जो है वो दे रखे हैं, आपने अगर उनका डिटेल्ड एनालाइज देख लिया तो आपके बहुत अच्छे मार्क्स कम से कम 60 से 80% मार्क्स के बीच में स्कोर हो सकता है। तो ये वीडियोस आप जरूर देखें। और जो NIOS की वेबसाइट पे मैंने दो चीज बताई है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और जो video Classes है वो आप जरूर देखिए, आपके लिए डेफिनेटली लास्ट टाइम में हेल्पफुल हो सकती है। और सबसे मेन बात जो मैं बार बार हर एक वीडियो में बताता हूँ, ये जो टॉप 20 की जो गाइड है या कुंजी है, देखो गाइड तो अब पढ़ने का टाइम नहीं है क्योंकि इसमें 150-200 पेज होते हैं और इसमें 60 से 80 पेज होते हैं कुंजी के अंदर, और ये 40 रुपए की आती है, आप इसको पढ़ सकते हैं। आप पेपर वाले दिन भी 60 से 80 पेज पढ़ के जाते हो, 100% पेपर इन्हीं में से उठ के आता है। तो ये बुक अगर आपके पास अभी भी नहीं है, आप इसको परचेज कर लीजिए, 100% आप इसको 2 या 3 बार रट लीजिए, आप बिल्कुल पास अच्छे तरीके से हो जाएंगे। JPH company की भी जो है गाइड आती है और कुंजी आती है, और नीरज कंपनी की भी आती है। आप किसी भी कंपनी की बुक को खरीद सकते हैं, लेकिन प्रेफर्ड आप टॉप 20 की गाइड को देखिए, उसके अंदर जो है बाकी बुक सारी अच्छी है, लेकिन ये पर्सनली मैंने ज़्यादा देखी हुई है, तो इस वजह से टॉप 20 को आप जो है कंसिडर कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल हुआ होगा। आपको अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks.